हेलो दोस्तों, आप लोग का फिर से स्वागत है मेरे इस Forest Farming चैनल पे। और आज जो है 200 बतख बेचकर कितना हुआ मुनाफा पर टॉपिक पे बात करने वाले हैं, क्योंकि अभी अभी मेरा सेकंड वाला जो फॉर्म है दूसरे जगह पे बाराहाट वाला, वहाँ पे से 200 बतख बिका है। तो उसका पूरा हिसाब हम आप लोग को बताने वाले हैं। जो लोग नया शुरू कर रहे हैं फॉर्म, उसके लिए बहुत अच्छा जानकारी है कि मतलब एक अंदाज़ा लग जाएगा मोटा मोटी कि कितना लगभग खर्चा हुआ। लेकिन हाँ, बतख पालने का दो तरीका है। एक तो फ्री रेंज में देसी खाना खिला करके देसी तरीके से पालो, और दूसरा है कि कमर्शियल फीड खिला करके पालो। तो दोनों तरीका हम अपने पुराने वीडियो में एक्सप्लेन कर चुके हैं, लेकिन एक मोटा मोटा जानकारी दे देते हैं कि अगर आप कमर्शियल फीड खिला करके पालते हो तो आपका दो से सवा दो महीने में, ढाई महीने में बेचने लायक हो जाएगा, लेकिन रेट थोड़ा कम मिलेगा, एक सौ अस्सी डेढ़ सौ के आसपास में, क्योंकि उतना ज़्यादा ग्रोथ नहीं होता है उसका, सिर्फ शरीर का वजन थोड़ा बढ़ जाता है और जो भी खरीदने वाला है वो देख करके बता देगा कि ये पोल्ट्री बतख है। मतलब कि सपोज करो देसला मुर्गा का रेट और पोल्ट्री वाला मुर्गा का रेट, तो बस वही अंतर हो जाता है देसला बतख और ये कमर्शियल फीड खिला करके जो पालते हैं उस उसका बतख। और हम जो हमेशा अपने वीडियो में दिखाते हैं या बताते हैं वो देसी तरीके से बताते हैं, उसमें टाइम भले थोड़ा एक एक सवा महीना ज़्यादा लग जाता है, लेकिन बतख का प्रॉपर ग्रोथ होता है और रेट भी आपको उसी हिसाब से मिलता है। तो चलिए ये इसके बारे में फिर किसी दूसरे वीडियो में पूरा फुल्ली तरीके से एक्सप्लेन करेंगे। अभी हम 200 बतख बेच करके कितना मुनाफा हुआ उस इस टॉपिक पे वापस आते हैं। तो सबसे पहले एक्सपेंस के बारे में बताएंगे कि कितना मेरा खर्च हुआ। तो सबसे पहले जिस टाइम हम बतख का ये वाला लॉट का बच्चा गिराए थे उस टाइम चिक्स का रेट था पैंतालीस रुपया और 200 बतख का पड़ा था हमको नौ हज़ार रुपया। और फीड लगभग 110 दिन हम खिलाए थे, जिसका कि खर्च आया था बाईस हज़ार छः सौ। और एक्स्ट्रा वैक्सीन या आंवला वगैरह सब जो हम बताते हैं, छोटा छोटा चीज़ जो आसपास में घर के छोटा छोटा मार्केट से सस्ते में ला सकते हो, सब्जी का कतरन वगैरह सब, तो वो सब मतलब सब चीज़ मिला करके एक्स्ट्रा खर्चा हुआ था सोलह सोलह सौ रुपया। और तो एक्सपेंस में टोटल जो है मेरा आ गया तीन तैंतीस हज़ार दो सौ रुपया। और इस टाइम जो मेरा बतख बिका था वो था दो सौ पैंसठ का रेट से, और दो सौ पैंसठ का रेट से एक सौ अस्सी बतख बिका था, जिसका कि टोटल होता है सैंतालीस हज़ार सात सौ रुपया। और खुला रेट जो फॉर्म पे आके आसपास का आदमी खरीदा था वो साढ़े तीन सौ रुपया में बड़ा साइज का मेल वगैरह सब ले के गया था, तो साढ़े तीन सौ रुपया रेट उसका पड़ा था, सत्रह पीस लेके गया था, तो उसका होता है पाँच हज़ार नौ सौ पचास रुपया। और तीन पीस मोर्टेलिटी हुआ था। मेरा इस बार का लॉट में से सिर्फ तीन पीस मरा था।
तो टोटल जो सेल हुआ वो हुआ तिरपन हज़ार छः सौ पचास रुपये का, और इसमें एक्सपेंस जो हुआ, खर्च जो हुआ वो हुआ तैंतीस हज़ार दो सौ रुपया। और टोटल नेट प्रॉफिट अगर आप जोड़ोगे तो बीस हज़ार चार सौ पचास रुपया इसका प्रॉफिट हुआ। लेकिन अब आप सोचो एक सौ दस दिन आपको फीडिंग, फीड खिलाना पड़ा, यानी कि साढ़े तीन महीने के लमसम में, साढ़े तीन महीना से पौने चार महीना के लमसम में आप बतख को रखे और सिर्फ आपको बीस हज़ार चार सौ पचास रुपया हुआ। हाँ, ये महीने है कि सिर्फ दो सौ बतख रखने से इतना हुआ, लेकिन हाँ चार महीने लगभग लगभग आपको लगा। और चार महीने लगने, मेरे देसी तरीके से चार महीना लगा, ये सही बात है, लेकिन बीस हज़ार चार सौ पचास रुपये अगर चार महीने में होता है तो इसका मतलब एक महीने में पाँच हज़ार हुआ सिर्फ। तो ये तो कोई कमाई का जरिया अच्छा हुआ नहीं। पर हाँ, आप अगर मेरे चैनल पर रेगुलर हो गए तो आपको बताए बताए थे हम कि एक बार में एक हज़ार दो हज़ार बतख रखने से अच्छा है कि आप हर महीने दो दो सौ, तीन तीन सौ, ढाई ढाई सौ का लॉट गिराओ, ताकि आपका बिक्री भी जब हो तो वो हर महीने हो। और एक बार मार्केट जैसे मान लो कभी किसी महीने में अभी जैसे दो सौ पैंसठ रुपये का रेट मिला, कभी मिलता है दो सौ चालीस रुपये का रेट, कभी कभी दो सौ अस्सी रुपये का भी रेट मिलता है, कभी दो सौ बीस रुपये का भी रेट मिलता है। तो आपका अगर मान लो हज़ार, दो हज़ार, दस हज़ार पीस रख रहे हो और मान लो उस टाइम पे फंस गया माल जिस टाइम पे दो सौ बीस का रेट हो, तो आपको कितना ज़्यादा लॉस हो जाएगा। तो इसीलिए आप हर महीने दो एक सौ से दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ जितना भी आपको रखना है, लेकिन हर महीने उतना उतना क्वांटिटी आपको बढ़ाना है। जैसे मान लो जनवरी में आप पहले शुरुआत किए सौ बतख से, सौ बतख में दो चार पीस या जितना पीस मरा उसके बाद बच गया मोर्टेलिटी होने के बाद, फिर फरवरी में आप गिरा लिए वापस डेढ़ सौ पीस या सौ पीस, फिर मार्च में गिरा लिए, तो अप्रैल का जब गिराओगे तब तक में आपका जनवरी वाला बिकने के लिए एकदम रेडी तैयार हो जाएगा। फिर अप्रैल के बाद जब मई में जब गिराओगे तो फरवरी वाला आपका तैयार हो जाएगा माल। तो इस तरह आपका रेगुलर चलते रहेगा। उसमें से कुछ पीस आप अंडा के लिए भी रख सकते हो। जैसे ठंडी शुरू होने वाला होगा तो उसके एक महीना पहले से आप बड़ा पीस रख लेना, ताकि ठंड ठंड में जो है बतख का अंडा कुछ ज़्यादा ही बिकता है। तो ये तरीका हम आपको पिछले वीडियो में, पुराने वीडियो में आपको हम एक्सप्लेन कर चुके हैं। लेकिन हाँ, आप खुद सोचो कि दो सौ, देखो बहुत सारा किसान जो होता है छोटा तौर पे करना करता है, या तो जगह का कमी के वजह से या तो पैसे का कमी के वजह से, क्योंकि बतख और मुर्गी पालन में कोई करोड़पति लोग तो आता नहीं है। करोड़पति लोग आता है तो वो तो दस हज़ार पीस, पचास हज़ार पीस का लॉट खोल करके मतलब समझ लो कंपनी ही चला रहा है। तो उतना ज़्यादा हवा में उड़ने का ज़रूरत नहीं है, छोटा तौर पे ही करो, लेकिन हाँ रेगुलर आप उसको बच्चा गिराओ, मंथ एक से सवा महीने के अंदर लॉट गिराओ। अगर सोचो 200 बतख का हम लॉट शुरू कर रहे हैं और हर महीने हम दो दो सौ बतख गिरा रहे हैं, तो चौथा महीने में जो मेरा ये बीस हज़ार चार सौ पचास रुपया का प्रॉफिट हुआ है इस बार, तो बीस हज़ार चार सौ पचास मेरा हर महीने में बिक्री होगा लगभग लगभग में, तो मेरा बीस हज़ार लगभग सैलरी हो गया। ऐसे अगर आप 200 गिराओगे, पूरा बेच के ख़त्म करोगे, फिर 200 गिराओगे, तो आपको क्या बचेगा? हाँ, अगर आपको एक बार में ही लॉट गिराना है तो फिर आप एक काम करो, सीधा हज़ार दो हज़ार पीस गिराओ, तो आपको यही एक लाख सवा लाख के आसपास प्रॉफिट होगा। तो आप मंथ वाइज डिवाइड कर लो कि चार महीने में कितना आप पड़ेगा, तो तब जा कर के आपको बेनिफिट दिखेगा बीस से पच्चीस हज़ार रुपये का। बात वही है, ज़्यादा क्वांटिटी में आप बच्चा तो खरीद लोगे, लेकिन उसको खिलाने का खर्चा बहुत ज़्यादा होता है, मैन मैनेजमेंट होता है, बच्चा मरता ज़्यादा है, मोर्टेलिटी ज़्यादा होता है। जितना ज़्यादा भीड़ में रहेगा, एक दूसरे के ऊपर चढ़ के रात को सो, सो, सोएगा, उसमें मरेगा दबा करके, चोच मारेगा, अगर कुछ बीमारी हुआ तो पूरा का पूरा लॉट साफ हो जाएगा, तो बहुत ज़्यादा रिस्क होता है। तो इसीलिए आप जो है सबसे बेस्ट तरीका है कि आप कम से शुरू करो, सौ डेढ़ सौ से शुरू करो, पहला एक्सपीरियंस लो महीना, फिर आप सेकेंड मंथ में अगर मान लो आपके पास पैसा है, रखने का जगह भी है, तो उसका जो रात को रह, रखने के लिए खटाल बनाते हो, जो शेड बनाते हो, उसमें एक डिवाइडर या खटाल बना करके उसको अलग से रखो नया चिक्स को। उस फिर डेढ़ सौ से शुरू, डेढ़ सौ गिरा लो, फिर अगले महीने हो, हो तो दो सौ गिरा लो। इस तरह आपका क्या होगा कि पैसा भी हर महीने लगभग लगभग में आना शुरू हो जाएगा और रेट थोड़ा कभी कम कभी ज़्यादा होगा तो भी उससे आपके फॉर्म पर पे फाइनेंशियल लॉस नहीं होगा। और मेरा जितना पुराना वीडियो है उसमें हर तरीका दिखाया गया है, वीडियो में भी दिखा रहे हैं कि जितना सस्ता से सस्ता हो उतना अपना प्रोडक्शन तैयार करो, रेगुलर बेस पे रखो, तो आपको बेनिफिट होगा ही होगा, इसका गारंटी है। इसको सिर्फ रात को शेड में रहने दो, बाकी छोटा सा तालाब, एक मेरा जो तालाब वीडियो में दिख रहा है ये सिर्फ एक कट्ठे का तालाब है, यानी कि दस फीट बारह फीट चौड़ा है और अस्सी पचासी नब्बे फीट लगभग लंबा है, तो लगभग एक कट्ठे का तालाब है। इसमें मेरा पाँच सौ बतख आराम से रहता है। तो आप सोचो दो घंटा तीन घंटा चार घंटा के लिए काहे के लिए दिन भर साइड में ग्रीन जाली दे दो ताकि जानवर कुत्ता बिल्ली से सुरक्षित रहे, और बाकी दिन भर इसको छोड़ दो। खाना खिलाने के लिए बाहर में जैसे हम लोग धान खिलाते हैं या कोई भी सूखा खाना जो होता है कमर्स अपना यहाँ घर लोकल में जो मिलता है, धान हुआ बाजरा हुआ, ये सब खिलाते हैं। कमर्शियल फीड से दूर ही रखते हैं इसको। कमर्शियल फीड में जल्दी शरीर ग्रोथ तो कर देता है, लेकिन कॉस्टिंग बहुत ज़्यादा गिर जाता है और उसका बिकने का रेट भी, मतलब मार्जिन जो होगा बिकने का वो दस से पंद्रह रुपया का ही होगा। तो वो मेरे ख्याल से तो बेस्ट नहीं है। और वो ज़्यादा लोग पसंद भी नहीं करता है, तो बेचने में भी थोड़ा दिक्कत होता है, आपको होलसेलर वाला भाव में देना पड़ जाएगा एकदम सस्ते रेट में। पाँच दस रुपये का मार्जिन है। तो समझ लो जैसे पोल्ट्री फार्म में अगर कंपनी के तरफ से करते हो तो कैसे एक किलो पे पाँच दस रुपये का मार्जिन होता है, तो बस वही वाला मार्जिन हो जाएगा अगर कमर्शियल फीड से खिलाओगे तो। और अगर अपना पाल रहे हो तो समझ लो अगर उसमें मोर्टेलिटी हुआ तो फिर वो सब का सब आपका लॉस जाएगा। तो इसके लिए देसी तरीका से खिलाओ, ये घास वगैरह सब सब चीज़ चरता है। खे खुला खेत है तो उसमें घास वगैरह सब रोप दो, सब्जी का जो गोभी वोभी जब सस्ता हो तो उसका काट करके वो सब दे दो, हरा सब्जी सब मतलब सब चीज़ खाता है ये। जो आप जितना कॉस्टिंग कम कर सकते हो उतना कॉस्टिंग करने का कोशिश करो तो आपका बेनिफिट होगा ही होगा। और ये 200 बतख बेच के अभी बीस हज़ार चार सौ पचास रुपया इस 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 वाले लॉट से हुआ। तो आप लोग को I hope हम अच्छे तरीके से समझा पाते हैं। अगर आप लोग को समझने में कोई प्रॉब्लम हो या दिक्कत हो तो आप ज़रूर हमको कमेंट करना कि ठीक से हम बता पाते हैं या नहीं बता पाते हैं। और वीडियो कभी-कभी थोड़ा लेट हो जाता है क्योंकि अकेले हम हैं और हमको काम भी देखना पड़ता है, इधर-उधर भी जाना पड़ता है। दो जगह फॉर्म है, एक जगह मेरा मामा चलाता है और दूसरे जगह दोस्त लोग रहता है, तो वहीं पे वहाँ पे भी मेरा माल गिरता है। तो इसके लिए मतलब थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाता है फिर। और अपना भी यूट्यूब चैनल पे कमेंट कॉमेडी वाला सब वीडियो सब कोशिश कर रहे हैं बनाने का, तो वो सब भी चलते रहता है। तो ज़िंदगी में आप लोग को पता ही होगा कि आसानी से तो कुछ भी नहीं मिलता है, लेकिन हाँ जितना हो सकता है उतना कोशिश करते हैं। तो आप लोग भी सपोर्ट करो। और कॉमेडी वीडियो भी अगर देखना है तो लेजी रवि के नाम से चैनल है, उस पर भी जा कर के आप लोग सपोर्ट करना। अभी सिर्फ पाँच सात सौ साढ़े सात सौ सब्सक्राइबर हुआ है उस पर, तो उधर भी सपोर्ट करो। और हाँ, अभी कल वीडियो अपलोड किए थे सौ बतख गिफ्ट वाला, तो जो जो लोग नहीं देखे हो जा कर के कल वाला वीडियो देख लेना। सौ बतख का बच्चा गिफ्ट के तौर पे मिला है और किसको मिला है, किस प्रोसेस में मिला है, वो उसी वीडियो में आपको समझ में आ जाएगा। और जो लोग चैनल ज्वाइन नहीं किए हो तो चैनल ज्वाइन ज़रूर कर लो, क्योंकि ये कॉन्टेस्ट जो है हर महीने होता है, महीने का आखिरी तारीख में होता है। इस बार सिर्फ एक दिन दो दिन लेट हुआ, दो तारीख को मतलब डाले, इकतीस मार्च के जगह पे दो अप्रैल को डाले। लेकिन हाँ, मेरा वीडियो तैयार सब हो गया था, नेट का थोड़ा प्रॉब्लम हो गया था वाईफाई का, और मोबाइल इंटरनेट में उतना एमबी था नहीं, दो दिन में अपलोड होता, तो इस वजह से थोड़ा प्रॉब्लम हो गया, तो दो दिन लेट हुआ। लेकिन हाँ, हर महीने मेरा गया, फर, फरवरी से शुरू किए, फरवरी से मेरा पहला पेमेंट यूट्यूब का चालू हुआ और उसी टाइम से हम गिफ्ट देना शुरू किए। फरवरी में चालू दिए, मार्च का अभी कल ही अपलोड किए हैं। फिर अप्रैल का जब आखिरी डेट होगा तो उसके आसपास का वाला डेट में, मतलब तीस से लेकर के इकतीस एक तारीख तक, ये तीन दिन के अंदर किसी भी दिन वीडियो अपलोड हो जाएगा। कभी टेक्निकल इशू हुआ तो, तो एक दो दिन आगे पीछे हो सकता है, नहीं तो कंफर्म है महीने का या तो तीस तारीख आखिरी दिन जो होगा उसी दिन अपलोड होगा। तो सपोर्ट बनाए रखना, चैनल ज्वाइन कर लो और लेजी रवि नाम से सर्च करना यूट्यूब पे, उस चैनल को भी सपोर्ट कर दो। और मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।